नमस्का दोस्तू, स्वागत है आपका हमारे चनल पीके गुरूजी में आज के अपने इस वीडियो में हम एक मैथ का पिसन सौल्ब करेंगे तो पिसन क्या है? सबसे पहले उसकी बात कर लेते हैं तो चलिए हम पिसन को देखते हैं पिसन हमारा है कि पाँच क्रमागत संख्याओं का योग 270 है इन में से दूसरी तथा पाँचमी संख्याओं का योग क्या होगा? ठीक है? उसने हमारे कहा है कि पाँच क्रमागत संख्याओं हैं जिनका योग कितना है? 270 है और पूछ लिया है कि दूसरी और पांचवी संख्याओं का योग हमें पताईए कि कितना होगा तो हम सबसे पहले यह मानेंगे कि जो क्रमागत संख्या हैं वो कौन-कौनती है तो पहली हमने एक्स मान ली दूसरी एक्स प्लस बन होगी फर एक्स प्लस टू होगी एक्स प्लस थिरी होगी और एक्स प्लस फोर होगी यह पंच क्रमागत संख्या हमारी हो गई है अब इन ही 5 क्रमागे संख्याओं का योग कितना बताया उसने 270 है तो हम इन सब को जोड़ देंगे एक्स प्लस एक्स प्लस बन प्लस एक्स प्लस टू प्लस एक्स प्लस थिरी प्लस एक्स प्लस फोर बराबर 270 ठीक है जैसा उसने कहा हमने बैसा लिख दिया अब इसको जोड़ देंगे तो x कितने ही हो गए है एक दो तीन चार पांच तो x हो गए है हमारे पांच 5x प्लस एक और दो तीन और तीन च्छे और चार दस यहां से हो गया बराबर में हैं 270 अब 10 इस साथ चला जाएगा तो 5x बराबर हो जाएगा 270 माइनस का 10 तो 5x बराबर हो जाएगा 270 में से 10 जाएगे तो 260 x बराबर हो जाएगा काट देंगे 25 पांच दूना 10 x की बेलू कितनी निकल के आई यह निकल के आई 52 यानि कि पहली संख्या है हमारी यह बावन है लेकर उसने किसना पूछा है दूसरी तथा पांचमी संख्या का योग कितना होगा तो जब पहली हमारी 52 यानी 52 निकल के आई तो यह है 53 होगी पिर 54 पिर 55 और 56 अब दूसरी यह संख्या है हमारी 55 और पांचमी संख्या है हमारी 56 ठीक है तो दूसरी और पांचमी को जब हम जोड़ेंगे तो दूसरी है 53 और यह है 56 जोड़ देंगे 6 और 3 9 5 और 5 10 तो आंसर इ ठीक है तो जब ऐसे प्रस्टन दिये हों तो हमें इसी प्रकार से लगा देना है हमारा आंसर मिल जाएगा ठीक उसने जैसा कहा है हमने बैसा करते जाएंगे पहली संख्या हमें मिल गई कर्मागत थी तो पांचों कर्मागत होंगी और दूसरी और पांच मी का जोड पूछा था तो दूसरी और पांच मी को हमने जोड दिया दोनों को जोड दिया आंसर हमारा मिल गया 109 तो ऐसे ही नोलेज बढ़ाने बाले वीडियो दिखने के लिए जुड़े रहिए आपके अपने चनल पीके गुरू जी के साथ नमस्कार